Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा Engine Misfire होने का क्या मतलब होता है, आप कैसे पता करें कि आपकी गाड़ी का Engine Misfire कर रहा है, किन किन कारणों से Engine Misfire करता है और अगर आपकी गाड़ी का Engine Misfire कर रहा है तो उस टाइम पे आपको गाड़ी चलाना चाहिए या नहीं चलाना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम इन सारे ही पॉइंट्स के ऊपर में डिटेल में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, किसी भी कंबशन Engine में पावर को प्रोड्यूस करने के लिए चार सीक्वेंस होते हैं। पहले सीक्वेंस में ये होता है कि एयर फ्यूल का मिक्सचर Engine के सिलेंडर के अंदर आता है। दूसरे सीक्वेंस में ये होता है कि जो मिक्सचर Engine के सिलेंडर के अंदर में आया है उसका compression होता है। और तीसरा जो सीक्वेंस होता है वहाँ पे spark plug से spark निकलता है, जिसके वजह से जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है वो इग्नाइट होता है, जिससे पावर प्रोड्यूस होता है। और जो चौथा सीक्वेंस होता है उसमें ये होता है कि जो एग्जॉस्ट गैसेस है वो exhaust pipe से होते हुए एटमॉस्फेयर में चली जाती है। अब फ्रेंड्स, किसी वजह से अगर इनमें से एक या फिर एक से ज़्यादा सीक्वेंस जो है वो या तो गलत हो जाए या मिस हो जाए, ये होता है Engine का misfiring होना। फ्रेंड्स, वैसे मैं आपको बताऊं कि अगर पहले सीक्वेंस में रिच मिक्सचर आ जाए एयर फ्यूल का या फिर लीन मिक्सचर आ जाए Engine के सिलेंडर के अंदर में, तो वो क्या होता है कि इसके वजह से Engine जो है वो Misfire करता है। दूसरे सीक्वेंस में अगर जो compression है वो लो हो जाए या फिर एयर फ्यूल का जो मिक्सचर है वो लीक हो जाए। तीसरे सीक्वेंस में अगर spark plug से जो spark निकलने का टाइमिंग है वो या तो डिले हो जाए या तो जल्दी निकल जाए, उससे क्या होगा कि जो कंप्रेस्ड मिक्सचर है वो सही तरीके से और सही टाइम पे इग्नाइट नहीं होगा, इसके वजह से भी जो हमारा Engine Misfire करता है। और चौथा पॉइंट ये है कि अगर एयर फ्यूल का मिक्सचर सही से बर्न नहीं होगा तो वहाँ पे अनबर्न गैसेस होगी जो कि Engine के एग्जॉस्ट सिस्टम को जो हमारा है वो उसे डैमेज करेगी। तो ये तो प्रॉपर हो गया कि आप अब ये समझ गए होंगे कि Engine Misfire करना क्या होता है। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे पता करोगे या गाड़ी चलाते वक्त आपको कैसे पता चलेगा कि Engine जो है वो Misfire कर रहा है। पहला सिम्टम है रफ Acceleration. फ्रेंड्स, अगर गाड़ी चलाते वक्त आपको Engine की साइड से हल्का या फिर बहुत ही तेज jerk महसूस हो तो आप समझ जाओ कि Engine जो है वो Misfire कर रहा है। अब फ्रेंड्स, इस तरह का Misfire तब क्रिएट होता है जब Engine के ऊपर में लोड पड़ता है, और Engine के ऊपर में लोड तब पड़ता है जब आप हाई गियर में यानी कि चौथे, पांचवें, छठे गियर में हाई Acceleration में यानी कि तेज़ी से अपनी गाड़ी को चलाते हो, तो उस टाइम पे अगर कोई भी सीक्वेंस जो है वो मिस करता है तो आपको jerk महसूस होगा जो कि रफ Acceleration कहलाता है। तो रफ Acceleration एक निशानी है कि आपकी गाड़ी का जो Engine है वो Misfire कर रहा है।
दूसरा सिम्टम है रफ आइडल। अब फ्रेंड्स, जब गाड़ी का इंजन स्टार्ट हो और गाड़ी खड़ी हो, वो होता है आइडल का पोजीशन। तो फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है कि जब गाड़ी हो खड़ी होती है, इंजन स्टार्ट होता है, उस टाइम पे भी Misfire करता है। ऐसा तब होता है जब आपकी गाड़ी का सेंसर जो है वो ख़राब हो जाए, फॉल्टी हो जाए और वो सही सिग्नल ईसीयू को नहीं भेजे, जिसके वजह से जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है वो या तो रिच मिक्सचर चला जाए इंजन के सेंटर के अंदर में या फिर लीन मिक्सचर चला जाए। उस टाइम पर क्या होता है कि जो इंजन है वो रेस हो जाता है, मतलब कि उसमें क्या होगा कि कभी-कभी स्पीड उसका अपने आप बढ़ जाएगा, कभी घट जाएगा, कभी-कभी इंजन बंद हो जाएगा। तो ये निशानी होता है आइडल की पोजीशन में कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो Misfire कर रहा है। तीसरा सिम्टम है वाइब्रेशन। अब फ्रेंड्स, जो इंजन होते हैं वहाँ पे एक से ज़्यादा सिलेंडर का भी यूज़ किया जाता है। किसी में दो सिलेंडर, किसी में तीन, चार, छः, आठ, इतने ज़्यादा सिलेंडर्स का यूज़ किया जाता है। लेकिन जब कोई भी गाड़ी के इंजन को मैन्युफैक्चर किया जाता है तो उसे पूरी तरह से बैलेंस कर दिया जाता है, जिसके वजह से वाइब्रेशन जो है वो क्रिएट नहीं होता है। लेकिन अगर एग्जाम्पल के लिए हम लोग मान लें कि किसी इंजन में चार सिलेंडर है और कोई एक भी सिलेंडर Misfire कर रहा हो, तो क्या होता है कि उसका जो फिनोमेना है वो अनबैलेंस्ड हो जाता है, जिसके वजह से वाइब्रेशन क्रिएट होता है। और जब आप अपनी गाड़ी को चलाओगे, खास करके हाई स्पीड पे चलाओगे, तो आप गौर करोगे कि आपको वाइब्रेशन ज़्यादा महसूस होगा। ये तब होता है जब चार या फिर छः कोई सा भी एक सिलेंडर जो होता है वो Misfire कर रहा हो। तो ये भी एक निशानी है जिससे आप ये पता कर सकते हो कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो Misfire कर रहा है। फ्रेंड्स, जो अगला सिम्टम है वो है चेक इंजन लाइट, जो कि आपको गाड़ी के डैशबोर्ड में दिखाई देगा। आप जो मॉडर्न कार्स होती है वहाँ पे बहुत सारे सेंसर्स होते हैं, ओके, एक से ज़्यादा बहुत तरह के सेंसर होते हैं जो कि अलग-अलग डेटा को सेंस करते हैं और इसे भेजते हैं इंजन के ब्रेन यानी कि ECU, engine control unit में। अब इंजन कंट्रोल यूनिट सेंसर्स के द्वारा सारे डेटा को रीड करता है, कंपाइल करता है और ये डिसाइड करता है कि जो प्रॉब्लम है वो बड़ा है या छोटा है। और अगर ईसीयू को ये मालूम चलता है कि प्रॉब्लम जो है वो बड़ा है, तो क्या करता है, वो डैशबोर्ड में जो हमारा चेक इंजन लाइट है उसे ग्लो कर देता है। तो अगर कभी चेक इंजन लाइट आपके डैशबोर्ड में दिखाई दे तो हो सकता है कि आपके इंजन का है जो Misfire कर रहा है। वैसे मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि चेक इंजन लाइट के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है और चेक इंजन लाइट सिर्फ और सिर्फ इंजन Misfire को नहीं बताता है, इसके अलावा भी अगर आपकी गाड़ी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो तो उसे भी इंडिकेट करता है। अगला सिम्टम है स्लो Acceleration. फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि ऑक्सीजन सेंसर के ख़राब होने के वजह से ईसीयू को ऑक्सीजन से गलत डेटा मिलता है, जिसके वजह से क्या होता है कि जो ईसीयू एयर फ्यूल का मिक्सचर इंजन के सिलेंडर के अंदर भेज रहा है तो कभी-कभी बहुत ज़्यादा रिच हो जाता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा लीन हो जाता है। अब इसके वजह से ये प्रॉब्लम आता है कि अगर मिक्सचर सही नहीं हो तो ये आपके गाड़ी के Acceleration को कम कर देता है। वो इस तरह से करता है कि आपकी जो Car है वो लिम्प मोड में चली जाती है, जिसके वजह से जो आपका गाड़ी का इंजन है उसका जो रेवोल्यूशन है वो 3500 आरपीएम से ज़्यादा नहीं बढ़ पाता है और जिसके वजह से जो टर्बो चार्जर का बूस्ट प्रेशर है वो शट ऑफ हो जाता है। यानी कि आप जितनी मर्जी Acceleration ले लो आपको लो Acceleration देखने को मिलेगा, Acceleration जो है बहुत ही स्लो हो जाता है। तो इससे भी आप समझ जाओ कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो Misfire कर रहा है। अगला सिम्टम है इंजन साउंड चेंज। आप फ्रेंड्स अगर आप बहुत दिन से गाड़ी चला रहे हो तो आपने ये नोटिस किया होगा कि हर एक इंजन दूसरे इंजन से अलग साउंड करता है। जैसे कि एक वी एट इंजन जो होता है वो four cylinder in line cylinder engine से का अलग तरह से साउंड करेगा। तो अगर आपकी गाड़ी का कोई भी एक सिलेंडर Misfire करेगा, तो जैसे कि फोर सिलेंडर इंजन है तो वो थ्री सिलेंडर इंजन की तरह साउंड करेगा। तो अगर आप इस चीज़ को नोटिस करते हो और ये ऑब्जर्व करते हो कि जो इंजन का साउंड है वो चेंज हो गया है, तो आप ये समझ जाओ कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो Misfire कर रहा है। आइए फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि किन किन कारणों से इंजन Misfire करता है। जो सबसे पहला रीज़न है वो है इग्निशन कॉइल या फिर डिस्ट्रीब्यूटर का ख़राब हो जाना। फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा कॉमन जो रीज़न होता है Misfire करने का वो होता है इग्निशन कॉइल का ख़राब हो जाना। कुछ गाड़ियों में क्या होता है कि जितने spark plug होते हैं उतने इग्निशन कॉइल होते हैं। वहीं कुछ गाड़ियों में क्या होता है कि एक ही इग्निशन कॉइल होता है, उसके बाद वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर लगा हुआ होता है और उससे सारा जो spark plug है वो कनेक्टेड होता है। तो अगर इग्निशन कॉइल ख़राब हो जाए तो वो क्या होता है कि उतना वोल्टेज जो हमारा वो गिन ही नहीं कर पाता, उतना वोल्टेज कन्वर्ट ही नहीं कर पाता, जिसके वजह से क्या होता है कि spark plug जो है वो स्पार्क एमिट नहीं करता या सही टाइम पे नहीं कर पाता है और इंजन जो है वो Misfire करता है। तो अगर ऐसा कोई सिचुएशन आए तो आप एक बार ज़रूर इग्निशन कॉइल को चेक कर लो। इंजन के Misfire करने का जो दूसरा कारण है वो है spark plug का ख़राब हो जाना। अब फ्रेंड spark plug बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है क्योंकि इससे निकले हुए स्पार्क के वजह से ही एयर फ्यूल का मिक्सचर जो है वो इग्नाइट होता है। तो अगर spark plug कभी ख़राब हो जाए या सही मात्रा में जो स्पार्क को नहीं एमिट कर पाए तो उससे भी क्या होता है कि इंजन Misfire करता है। तो अगर आपने बहुत समय से अपनी गाड़ी का जो spark plug वो चेंज नहीं किया है और इंजन Misfire कर रहा है तो आप spark plug को भी चेंज करके देख सकते हो। तीसरा रीज़न है intake manifold gas leakage. Friends अगर आपके पास कोई पुरानी गाड़ी है तो खास करके उसमें ये ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। सिलेंडर हेड के पास में क्या होता है कि जो इंटेक मैनिफोल्ड होता है वहाँ पे गैस का लीकेज होता है, जिसके वजह से क्या होता है कि सही मात्रा में जो एयर है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में नहीं पहुँच पाता है और उस वजह से भी जो हमारा इंजन है वो Misfire करता है। अगला कारण है लो फ्यूल प्रेशर। फ्रेंड्स जब क्या होता है कि जो फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर है वो ख़राब हो जाता है या फ्यूल प्रेशर का जो पंप है, फ्यूल पंप है वो ख़राब हो जाए या फ्यूल फिल्टर जो है वो जाम हो जाए, तो क्या होता है कि जो फ्यूल का प्रेशर है वो कम हो जाता है। और जब फ्यूल का प्रेशर कम होता है उस टाइम पे ये होता है कि ज़्यादा लीन मिक्सचर यानी कि एयर ज़्यादा और फ्यूल कम, ये इंजन के सिलेंडर के अंदर में जाता है। और इसको पहचानने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि अगर आपकी गाड़ी में एक से ज़्यादा सिलेंडर है और सारे ही सिलेंडर में Misfire कर रहा है तो आप समझ जाओ कि आपका फ्यूल फिल्टर या फ्यूल पंप या फिर फ्यूल जो प्रेशर रेगुलेटर है वो ख़राब हो चुका है।
अगला कारण है फ्यूल इंजेक्टर प्रॉब्लम। मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि जो पुरानी गाड़ियाँ होती है वहाँ पे ज़्यादा फ्यूल इंजेक्टर के प्रॉब्लम के वजह से Engine Misfire करता है। वैसे नई गाड़ियों में ये प्रॉब्लम नहीं आता है। अब जब फ्यूल इंजेक्टर है वो ख़राब हो जाए तो वो सही अमाउंट में फ्यूल जो है वो Engine के सिलेंडर के अंदर में स्प्रे नहीं कर पाता है और इस वजह से भी Engine जो है वो Misfire करता है। अगला जो कारण है वो है लो compression या फिर Engine के अंदर में किसी पार्ट का डैमेज होना। अब फ्रेंड्स कभी-कभी क्या होता है कि जो compression है वो सही से नहीं हो पाए और जो कि तब होता है जब टाइमिंग बेल्ट है वो डैमेज हो जाए, तो उससे क्या होता है कि जो टाइमिंग बेल्ट के डैमेज होने की वजह से जो compression का रेट है वो बहुत ही नीचे चला जाता है और उस वजह से भी जो Engine है वो Misfire करता है। अब फ्रेंड्स एक सवाल ये आता है कि जब आपको ये मालूम चल जाए कि आपकी गाड़ी का Engine Misfire कर रहा है तो उस टाइम आपको अपनी गाड़ी को चलाना चाहिए या नहीं चलाना चाहिए। तो मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर दूं कि जब Engine Misfire करता है उस टाइम पे क्या होता है कि जो एयर फ्यूल का मिक्सचर Engine के सिलेंडर के अंदर में आया है वो बिना जले बिना बर्न हुए Engine के एग्जॉस्ट से बाहर निकलने लगता है। अब जो मॉडर्न गाड़ियाँ होती है वहाँ पर होता है कैटेलिटिक कन्वर्टर, जो कि बहुत ही महंगा कॉम्पोनेंट होता है, और जब कैटेलिटिक कन्वर्टर वर्किंग में होता है तो उस टाइम पे उसका जो टेम्परेचर है वो 600 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर चला जाता है। ओके, अब अगर एयर फ्यूल का अनबर्न जो गैस है वो पास होने लगे कैटेलिटिक कन्वर्टर से, तो कैटेलिटिक कन्वर्टर के टेम्परेचर की वजह से क्या होता है कि जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है वो बर्न कर सकता है, वो जल सकता है, उसका एक्सप्लोजन हो सकता है, और अगर उसका एक्सप्लोजन होगा तो वो डैमेज करेगा कैटेलिटिक कन्वर्टर को, जिसको क्या है कि चेंज करना बहुत ही महंगा पड़ सकता है, बहुत ही कॉस्टली ये कॉम्पोनेंट होता है। दूसरा ये है कि अगर Engine Misfire कर रहा हो और आप लगातार अपनी गाड़ी को चला रहे हो तो Engine के बहुत सारे सेंसर्स जैसे कि खास करके ऑक्सीजन सेंसर, इनको ये जो हमारा Engine का मिसफायरिंग है वो डैमेज कर सकता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरे सजेशन पूछो तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि जब आपकी गाड़ी का Engine जो है वो Misfire कर रहा हो तो आप अपनी गाड़ी को नहीं चलाएं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में समझाया कि Engine जो Misfire करता है उसका क्या मतलब होता है, कब करता है, कैसे आप मालूम करो कि आपकी गाड़ी का Engine Misfire कर रहा है और Engine के मिसफायरिंग के टाइम पे आपको गाड़ी को चलाना चाहिए या नहीं चलाना चाहिए। I am sure आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इन सब चीज़ों को जान गए होंगे और आप अपना गाड़ी में आसानी से पहचान सकते हो कि आपकी गाड़ी का Engine Misfire कर तो नहीं रहा है। तो फ्रेंड्स I am sure आज का ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा और आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय, या इसके अलावा फ्रेंड्स आप किसी भी टॉपिक के ऊपर में किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर में वीडियो चाहते हो तो वो भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.